मैं इस कदम का केंद्र सरकार का स्वागत करता हूँ और भारत में जिस परकार से पिछले कुछ अरसे से और कुछ अरसे से नहीं लंबे समय से इनकी गत्विधियां बहुत संदिग चल रही थी और एक बार नहीं अन्यकों बार इस परकार के परमान जब हासिल हुए तो कारेवाई करने की देशा में कुछ करव उठाने के आफशक्ता थी मैं आदने पदान मंतिजी आदने ग्रिया मंतिजी को बढ़ाई देता हूँ सारे निर्ने के लिए ये बहुत पहले जो होने के लिए लोग उमीद कर लिए बहुत जल्दी अभी जो इसका निर्ने लिया तो ये उचित निर्ने है और बहुत सारी गत्विद हैं जो देश हीत में नहीं हैं समाज हीत में नहीं हैं देश को तोड़ने के लिए जिन लोगों ने चला के रखी है उन लोगों को इसके कारण जो है वो रोका जा सकेगा ऐसा मेरा मानना है और एक फार फिर चे आदमी पदान मंदेंदर अंद्रिमोधी जी को और इस निर्ने के लिए मैं बहुत बहुत बदाई देता हूँ इस निर्ने का स्वागत करता हूँ तो कॉंग्रेस के लिए बहुत खराब वक्त चल रहा है और खराब वक्त जो चल रहा है उसमें आप देख रहे हैं पुझे देश बर में वो परसिती है और हिमाचर परदेश जो टुनाब के मुहने पर है वहाँ पर विए उस परकार की परसिती है कॉंग्रेस को मजबूत करने के लिए एक बैवस्टा की गए थी अध्यक्ष के साथ चार वर्किंग प्रेजिडेंट भी बना ताकि कॉंग्रेस पार्टी को इकठा रखा जाए उसको मजबूत किया जाए ऐसा एक प्रतिन करने की कोशिश की थी और उसमें से दो वर्किंग प्रेजिडेंट भारती जनता पार्टी में आगे हैं पवन काजल जी वर्किंग प्रेजिडेंट थे कांगड़ा के विधायक वो पहले आगे हैं और नालागड के विधायक और कॉंग्रेस पार्टी के वाइस प्रेजिडेंट स्टेट के वो भी हमारी पार्टी में शामिल वो Holy Lodge के बहुत करीब रहे, सारी बेवस्तों का संचालन, सारी planning की strategy बनाने में उनके एक बहुत आहम भूंका रहती थी, ऐसा हमको बताए गया, तो आज वो हमारी party में आये हैं, तो मैं उनका स्वागत करता हूँ, अविनंदर करता हूँ, और आने वल सुमय में मैं ऐसा कह सक आने वल सुमय में और भी चीज़ें इस परकार की देखने को मिलेगी, आधी Congress यहनी के आधी Congress जो है वो party छोड़ती जा रही है, तो उनका स्वागत है अविनंदर में और हम उनको पार्टी में अपने पुरा सम्मान देंगे, पुरा स्थान देंगे, पहचान देंगे, और उनके कद्द के मताविक काम करने के लिए उनको अब सब देंगे, आधी कोशी से पधान मंत्री जी पांत दिलास पुरा रहे हैं, उसके वाद में पुरा स्थान देंगे, मुझे इस बात की खुशी है कि आधने पधान मंत्री जी का हिमाचल के प्रती जो सने है, जो हमेशा उनको आकर्शित करता है हिमाचल आने के लिए और हमारा सौभाग यह हिमाचल वासियों का, अभी आधने पधान मंत्री जी मंडी में एक कारेकर में आ रहे थे जो यूद की रेली थी और पूरे देश पर में संबवता इस परकार की वो पहली रेली थी जहां पूरे प्रद दित किया उसके लिए मुनका धन्यवाद करता हूं और अभी हाल ही में जो अगला कारेकरम है जो आल इंडिया मेडिकल इंस्ट्यूट का भवन बन करके त्यार हुआ है विलासपूर में उसके उद्गाटन के लिए आ रहे हैं प्रदान मंत्री जी मैं उनका अभारगख्त क अभारगख्त करता हूं कि उन्होंने उस संस्तान को जमीन पर खाड़ा करने के लिए जब स्वास्ते मंत्री जी थे उनकी बहुत मत्तपून भून का उसमें रही है और निश्ची तरूप से स्वास्ते की सुभधायम देने के लिए हिमाचल परदेश में और बहुत बड़ दिशारे के अफसर पर में कुलू भी जाओं तो दिशारे के अफसर पर कुलू भी जाएंगे थोड़े वक्त के लिए जाएंगे थोड़ी देर के लिए जाएंगे लेकिन जाएंगे ऐसा हमने बात करिये वो भी एक आतियासी के पाल हम सब लोगं के लिए होगा हिमाचल प प्रसंता का विशह है कि नवरात्रे की सबसर पर अटल सूपर स्पेशलिटी होस्पेटल जो हमारा चमयाना का जो बन करके त्यार हुआ उसका विदीबत उद्गात में करने का अफसर पराप्त हुआ और मुझे इस बात की खुश है कि दो सौ बासट करोड की लागत ये भवन बन करके त्यार हुआ और उसके साथ साथ में यहां शीमाचल परदेश में अब सूपर स्पेशलिटी की सारी चीजों को लेकर के बेतर ढंग से मरीजों का जिलाज करने की स्थिती महमों पाएंगे और मुझे यह भी परसंता है कि 283 बैट्स यहां पर होंगी और उसके साथ जो खासतोर से जो आईश्यू बैट्स की कैपस्टी यहां पर 50 की रहेगी तो सारी चीजें गिटेल में उनको जिकर करना संबब नहीं है लेकिन बहुत अच्छी सुविधाएं यहां स्वास्ते की हमारे हिमाचल परदेश को लोगों को यहां पर मिलेगी और निश्ची तरुप से इसका एक और रहम का लाव रहेगा जो आईजीमसी पर जो जो लोड रहता है प्रेशर रहता है वो भी कापशिया तक जो है वो कम होगा और बेतर सुविधाएं के साथ हम लोगों का इलाज कर पाएंगे